दोसे स्वागत आप सभी का अप्डेट्स के एक नए और फ्रेस एपसोड में जहां हम बात करते हैं तो अपको सारी वीक की लेटेस अप्डेट्स तो गाइस इस वीक भी बहुत सारी अप्डेट्स आई गाडिंग वन प्लस, मोडरोला एंड प्लेस्टेशन 5 उसके बारे में बात करेंगे इस वीडियो में तो अगर आप चैनल पे नए हो तो चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब करो अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक करना नमश्यार दोस्तों मैं नमें धीरच आप देख रहे हैं एडिटेक आईए जानते हैं दूस्तों सुर्वात करते मोट रला के अपडेट्स के साथ मोट रलाने पिछले वीक अपने दो नए पिछले हबते में एक था मोटो जी फांच और दूसरा था मोटो इ और मोटो जी फास्ट के बारे में मैं अलग से वीडियो बना चुका हूं उपर आई बटन में आपको लिंक मिल जाएगा आप जाके देख सकते हो MotoEK अगर हम बात करें तो यह एक लो बजट फोन होने वाला है जहां पर आपको 2GB की रैम और 32GB की इंटरनल स्टोएज मिलेगी एक कामरा में मिलेगा 13MP प्लस 2MP का कैमरा रेर में और फिरंट में आपको मिलेगा 5MP का कैमरा सहाधी सहाथ अगर हम इसकी अपरिटम मीलेगा Android 10 का सपोर्ट बैटरी ए अगर में बात करें तो Motorola One Fusion Plus, इसके बारे में अलग से वीडियो में बना चुका हूँ, आप जाके उसको देख सकते हो, इस फोन में आपको मिलता है Snapdragon 730 प्रोसेसर, 6GB की RAM के साथ ये फोन आता है, इस फोन की अगर प्राइस की हम बात करें तो ये फोन तकरीबन 20,000 से 25,000 के आसपास इंडियर में आ सकता है, और अगर हम बात करें इंडिया में availability की, तो यहाँ पर आपको 16 जून को इंडिया में इसकी launch event दिखेगी, flip card पे ये टीज हो चुका है, तो ये phone confirm है कि flip card पे ही आपको मिलेगा, तो वेट करते हैं 16 जून का किस प्राइस में launch होगा, ये उसी दिन पता बढ़ते हैं अब अगले update के तरफ, यहाँ पे अगला जो update आया, वो आया Sony के तरफ से, Sony ने finally PlayStation 5 को reveal कर दिया, दुनिया के सामने, ये है वो PlayStation 5 जिसका हम सब वेट कर रहे थे, खासकर मेरे जैसे लोग तो काफी जादा वेट कर रहे थे, खासकर जो hardcore gamer है उनके लिए तो dream come true वाली बात है, लेकिन Sony ने जस इसे tease किया है, अभी इसकी price और details अवेलेवल नहीं है, बहुत सारे rumors चल रहे है, वो अलग बात है, लेकिन confirm price इसकी features वो अवेलेवल नहीं है, हाँ, games अवेलेवल है, कौन-कौन से games इसमें चलेंगे, कौन-कौन सा नया upgraded version आपको इसमें देख आप जाके देख सकते हो, लेकिन guys, इसके regarding आपको एक बात ध्यान रखनी चाहिए, कि इंडिया में ये थोड़ा लेट में आएगा, प्लहले, international market में पूरी तरी के से आजाएगा, फिर ये Indian market में एंटरी करेगा, तो Indians को हो सकता है, थोड़ा वेट करना परे, लेकिन PlayStation 5 वाक अब तक आएगा, याभी कहा नहीं जा सकता है, लेकिन हाँ, बहुत जल आ सकता है, क्योंकि Xiaomi का एक बहुत major market है, इंडिया और इसको वो miss नहीं करेगा, तो बहुत ही जल आपको MI Band 5 देखने को मिलेगा, अगर हम कुईक फीचर की बात करें, तो यहाँ पे आपको मिलता है 0. 0.95 inches का display, यह एक AMOLED डिस्पले होगा, resolution के अगर हम बात करें, तो यह होने वाला है 120 into 240 pixels, तो यह बहुत ही एक major upgrade के साथ तो नहीं, लेकिन हाँ, कुछ खास update के साथ जरूर आ रहा है, AMOE Band 4 से बहुत जादा enhanced है, और साथ ही साथ, प्राइज भी comfortable range में है, प्राइज इसकी 25 तो क्या सपास, अगर मैं Chinese currency को directly Indian currency में convert करूं तो, लेकिन देखना परेगा कि Indian market में कितना price में launch होता है, इसके उपर अलग से एक dedicated video में बना चुका हूँ, अगर आप पूरा detail information जानना चाहते हो, तो आप यह video देख सकते हैं, उपर i button में इसका link दिया हुआ है, तो guys, अगल के बाद OnePlus एकमात्र company है, जो अपने users को beta version मोहिया करा रही है, अभी तक तो यही है, आगे देखते हैं कि और कौन-कौन सी companies Android 11 beta version का update अपने users को देती है, या फिर directly Android 11 का update initiate करती है उनके phones में, guys, अगली जो update आई वाए Twitter के तरफ सा, यहाँ पे Twitter ने finally initiate कर दिया अपने platforms पे story का system, यह stories का system आपको लगबग हर एक social media platform पे देखने को मिलता था, सिभाए Twitter के, याने कि Facebook, Insta और यहाँ तक की WhatsApp पे भी आपको stories मिल जाते थी, लेकिन Twitter पे यह नहीं था, finally Twitter ने launch कर दिया अपने हर एक users के लिए story का system और यहाँ पे Twitter ने इसको नाम दिया है fleet, और fleet का स्तमाल करत यह app के followers को आप से और भी जादा बहतर तरीके से connect करेगा, इसमें systems वही हैं कि 24 गंटे के लिए एक fleet update रह पाएगा, 24 गंटे बाद अपने आप vanish हो जाएगा, हर जगा यही हमें देखने को मिलता है, और Twitter ने भी यही किया है, तो एक अच्छा initiative मानेंगे Twitter के तरफ से, क्यू आपको आने वाले वक्त में देखने को मिलेगा, तो यह थी इस वीक की पूरी update, उमीद करता हूँ, आपको यह वीडियो पसंद आगा, वीडियो पसंद आगा तो प्लीज वीडियो को लाइक करो, और शेयर करना मत भूलना, अगर आप चैनल पर नहीं हो तो जल्दी से सब सब्सक्राइब कर दो, और साथ ही साथ बिल आइकन को दबा दो, और अपना प्यार और सपोर्ट ऐसा ही बनाए रखो, मिलता हूँ आपको यह नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए, जहिंद!